नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। प्रदेश सरकार एवं गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा की चेतावनी के बाद मुरैना कांड को लेकर की जा रही सख्त कार्रवाई, जिसके चलते गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा की सख्त चेतावनी के बाद अवैध शराब माफियों पर शिकंजा कसने हेतु दतिया पुलिस अधीक्षक एवं जिला आबकारी अधिकारी के निर्देश के अंतर्गत दतिया एडिशनल एसपी कमल मौर्य एवं आबकारी दतिया की संयुक्त कार्रवाई के द्वारा जिले के बसई थाना, भांडेर थाना, एसपीओडी मोहित यादव, गोरघाट थाना ग्रामगढ़ी स्वयं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ने मौके पर से 70 लाख की अवैध शराब जब्त की थी। सिनावाल थाना प्रभारी भूमिका दुबे, सेवटा टीआई शिशिर दास, उनाव प्रभारी थाना, इंदरगढ़ थाना टीआर वाइस तोमर, बड़ौनी थाना प्रभारी रविंद्र शर्मा, बसई थाना प्रभारी, थरेट थाना प्रभारी शशांक शुक्ला क्षेत्रों के अंतर्गत अवैध शराब माफियों के डेरों पर की गई। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ने मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कार्रवाई दौरान 1 करोड़ से ऊपर रुपए की अवैध शराब एवं बनाने के उपक्रम जब्त कर नष्ट कर दिए गए। अवैध शराब माफियों को लेकर की गई है कार्रवाई जिले की सबसे बड़ी कार्रवाई है।
इसके बारे में बताइए।
जैसा कि आप जानते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश शासन के द्वारा निर्देशित किया गया था और उनकी मंशा भी थी कि प्रदेश में कहीं भी अवैध और कच्ची शराब का जहाँ भी निर्माण हो रहा है उसको तत्काल प्रभाव से नष्ट किया जाए, उन पर कार्रवाई की जाए। इसी मंशानुसार माननीय पुलिस अधीक्षक दतिया के द्वारा संपूर्ण जिले के थाना प्रभारियों और मुझे निर्देशित किया गया कि आप जहाँ जहाँ भी डेरे हैं वहाँ पर कार्रवाई करवाइए। तो जिले के दस थाना प्रभारियों के द्वारा बारह कंजर डेरे जो जिले में हैं उन पर कार्रवाई की और जहाँ पे हम लोगों ने इक्कीस हज़ार आठ सौ साठ लीटर अवैध कच्ची शराब को जब्त किया, जिसकी कीमत अड़तीस लाख बासठ हज़ार से के ऊपर है। और मौके पर ही हमने एक लाख अड़सठ हज़ार चार सौ लीटर जो है लहान को नष्ट किया गया, जिसकी कीमत कम से कम नब्बे लाख के ऊपर है। और जैसा कि आप लोग भी मौके पर थे, जो डेरों पर जो है उन्होंने ड्रम्स को मिट्टी के नीचे गाड़ के रखा था, जिनको जेसीबियों से उखाड़ा गया था। जेसीबी से कई ड्रम, जैसे मेरे मैं जहाँ था वहाँ भी बीस से पच्चीस ड्रम जो फूट गए थे, वहीं के वहीं तरह फैल गई। तो इस इस प्रकार से अधिक मात्रा में शराब पर कार्रवाई की गई है, जो दस थानों ने बारह कंजर डेरों पर। मेरे अनुमान से और जो हमारे आबकारी अधिकारी और जो मौके पर लोग थे उनके अनुसार तो ये एक आध करोड़ के ऊपर की ही कार्रवाई जिले के द्वारा की गई है। और इतनी बड़ी मात्रा में अवैध शब्द को पकड़ा गया है शराब को, और उतनी मात्रा में वहाँ पर फैली भी थी शराब जो जेसीबी से निकालने पर।
BCN NEWS के लिए दतिया से लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट। दतिया जिले के इंदरगढ़ तहसील में एक ऐसा मामला सामने आया जिसमें सभी के हृदय को दुख पहुंचाया। गलती किसी और ने की और परिणाम बेजुबान ने पाया। जी हां, बताना चाहेंगे विगत तीन दिन पूर्व पुलिस के द्वारा अवैध शराब माफिया के प्रति शिकंजा कसने के लिए अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें अवैध शराब की भट्टियों को तोड़कर वही के वही नष्ट करने की प्रक्रिया चलाई जा रही है। लेकिन दतिया जिले के इंदरगढ़ में भांडेर रोड स्थित कंजार डेरा पर लहान को नष्ट न कर वहा दिया गया, जबकि इसे दफना कर नष्ट करना चाहिए था, जो नहीं किया गया। परिणाम यह हुआ कि बहाए हुए इस जहरीले गुड़ लहान को आवारा गायों द्वारा पी लेने के कारण दो गाय एवं तीन बछड़ों की मौत हो गई। इस घटना को लेकर सबसे बड़ा सवाल यह होता है कि इस तरह की लापरवाही कैसे हुई और कौन इस लापरवाही का जिम्मेदार है। आखिर कब तक इस लापरवाही के चलते बेजुबान अपनी जान की कीमत चुकाकर भरपाई करते रहेंगे और प्रशासन इन लापरवाह अधिकारियों को कब तक बचाता रहेगा। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंचे एसडीएम अशोक चौहान, जिन्होंने सरल भाषा में तो कह दिया कि जो भी इस घटना का जिम्मेदार होगा उसकी जांच की जाएगी और कार्रवाई भी की जाएगी, लेकिन आखिर कब तक होगी निष्पक्ष एवं स्पष्ट कार्रवाई। BCN NEWS के लिए दतिया से लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट। सीलाबाद पलसुद मार्ग पर पलसूद के बीच वेदपुरी के पास टेमला रसगांव फाटे से चोरों ने पत्थर मारे, चार पहिया वाहन का शीशा टूट गया। दो दिन पूर्व भी एक पिकअप वाहन पर पत्थर मारे थे, इसी स्थान से उसका भी शीशा टूट गया था। किसी को चोट नहीं आई, किंतु कोई बड़ी घटना होने की आशंका जताई गई। गौरतलब है कि उक्त मार्ग पर यह घटना आए दिन हो रही है। गनीमत रही कि किसी को चोट नहीं आई और यदि पत्थर आगे के शीशे पर लगता तो कोई बड़ा हादसा हो सकता था। BCN NEWS के लिए जनपद बड़वानी मध्य प्रदेश से अभिषेक जादव की रिपोर्ट। BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।